नमस्कार वेब बारता में आपका स्वागट है बश 2017 के यूपी चुनाव को लेकर सरगर्मिया टेज हो गई है सभी पार्टियां अपने अपने इफ़तर पर चुनाव जीतने के लिए जुट गई है आज हम इसी मुद्धे पर चर्चा करेंगे हमारे साथ हैं वेब दुनिया के संपादक ज्यादीब करने की ज्यादीब जी प्रशांत किशोर की रण नहीं थी और कांग्रेस की ताजा बदलाव क्या आपको लगता है कि कांग्रेस को सफलता मिलेगी यूपी में सफलता मिलने के बारे में तो नहीं कहा जा सकता अभी जो लगभग 25 सीटे कांग्रेस के पास हैं वो अगर दुगनी होके 50 हो जाएं तो मैं मानूंगा ये बहुत बड़ी सफलता होगी लेकिन हाँ मैं ये जरूर श्रेयर प्रशांत किशोर को देना चाहूंगा कि बाकी सारी दलों से पहले और भेतर तयारी कांग्रेस की दिखाई दे रही है कांग्रेस ने इन चुनावों को लेकर जो गंभीरता दिखाई है एक तो पहला सबक के लिए है कि लगातार राहूल गांदी को चेहरा बनाने से इसके अलावा वो इमरान मसूद जो हलांकी विवादित रहा उसके बयान को लेकर उसको उन्होंने रखा है तो जो कुल मिलाके उन्होंने कोर टीम बनाई है उसमें इस बात की गंभीरता तो दिख रही है कि कॉंग्रेस जिस तरीके से केवल गांधी परिवार के किसी चेहरे को आगे करके उसी को अपना तुरूप का इक्का मान कर और जो आसपास के चापलूसों की कोटरी थी वो भी हमेशा जताने पे थुली रहती थी क्योंकि वो एक दूसरे को आगे बढ़ते वे नहीं देखना चाते थे तो वो इसी को आगे बढ़ाये रखने में अपनी खुश सफलता समझते थे मुझे लगता है जिस गंभीरता से कॉंग्रेस अपने आपको उत्रप्रदेश के चुनाओं में उतार रही है वो निशित तोरबर बहतर परिणाम दे सकता है लेकिन यहां से आगे का रास्ता कैसा होगा प्रियंका गांधी का नाम लगातार चला लेकिन वो प्रचार करेंगी पर वो अभी कहीं किसी आपचारिक पद पर दिखाई नहीं दे रही है तो यह सारे समीकर्ण बहुत महतपूर होंगे लेकिन जिस गंबीरता से कॉंग्रेस उतर रही है उसको निशित तरीके से उसने अपने आपको मेदान में तो उतारी दिया है दूसरी बात भारती जनता पार्टी की भी अपनी और से तयारी है जनता पार्टी लगातार जिस तरीके से बिहार के चुनाव में मुस्लिम और यादव वोट महतपूर माने जा रहे थे उसी तरीके से यहाँ पर दलित और ठाकुर वोट हैं ब्रामन वोट हैं उसके अलहार पर सारी लॉबिंग हो रही है अब दलितों के जो वोट हैं वो सारे अधिकांज बहुजन समाजवादी पार्टी को मिलते हैं और मुस्लिम वोट जो था अब उसको लेकर ज़रूर बहुत लड़ाई होगी क्योंकि मुस्लिम वोट लगातार समाजवादी पार्टी के खाते में जाता रहा है अब आगे जाकर हो सकता है उससे दूर छिटके क्योंकि जो दादरी का कांड़ हुआ या मुदफर नगर के दंगे हुए थे उनको लेकर कुछ खटास मुस्लिम वोट बैंक में है कुछ मिलाकर उत्तरप्रदेश के चुनाव दिल्चस्प होंगे ये दिखाई दे रहा हुए था ज़िए कुछ समय पहले सरविक्षन आये थे जिनमें कहा गया था कि बसपा का पलड़ा इस बार भारी रह सकता है असल में ये है कि उत्तरप्रदेश की जो स्थिति है हाला कि जातिय ख़ेत्रिय समीकारन बिल्कुल अलग है जो आसपास का भोगोलिक वातावरन है वो अलग है लेकिन तमिलनाडू जैसे हाला बहुत कुछ उत्तरप्रदेश के भी है तमिल नाडू में जैसे द्रमुक और अन्ना द्रमुक हालागी इस बार वैसा नहीं हुआ है और लगातार अन्ना द्रमुक सत्ता में बनी रहने में सफल रही है लेकिन इत्यास जो तमिल नाडू का रहा है वो ऐसा ही रहा है कि कभी वो कर्मा निदी को चुन लेते, कभी जैला लीता को चुन लेते एक के शासन से तंग आ जाते, एक के भष्टाचार से तंग आ जाते एक के नीतियों से परिशान हो जाते, दूसरे को जिता देते ऐसा ही कुछ वाकिया अभी कुछ समय से उत्तरप्रदेश में चल रहा है जबसे भारतिय जनता पार्टी और कॉंग्रेस ये दोनों बड़े राष्ट्री दल हाशिये पर दय हैं उत्तरप्रदेश में तबसे वो भारतिय जनता पार्टी और कॉंग्रेस जैसे राष्ट्री दलों की स्थिती कमजोर होती चली गई और समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी जैसे छेतरी दलों का महत्व बढ़ता चला गया जिनकी की राश्टी आकांग्शाएं भी हैं फिल्हाल उनको ये सोझ में आया कि जिस तरीके की बुरी पराजय उनकी लोगसवा के चुनाओं में हुई हैं उससे उनको सोझ में आगया कि उन्हें अपनी जमीन पर अपनी जगे पर काम करना होगा इस वाज़ा रहे तो जो सर्वेक्षन आ रहा हैं का खास तर पर कारान ये है कि अखिलेश यादों की सरकार दरसल जो सफलता हासिल करनी चाहिय है जो उनकी एक इमेज एक छवी बननी चाहिए वो नहीं बन पाईक है अखिलेश यादों आव खास तो पर इन्हों ने बहुत निराश किया है क्योंकि सबसे युवा मुख्यमंत्री अभी इस वक्त हैं देश में वो और युवा से उम्मीद की जाती कि उसकी सोच आगे की होगी वो दूर की सोचेगा कुछ नए विचार लाएगा बहुत सक्री रहेगा लेकिन वो सक्रीता उनमें दिखाई न परिवार में जो आपस में फूट है वो भी सामने आई अभी हाल ही में जो लोग पार्टी में आना चाहते थे चोड़ना चाहते थे उसको लेकर भी अखले शादा और मुलायम सिंग यादों में मद्भेद उभर कर सामने आए हैं नरेंदर मोदी ने हाल ही में चार रेलिया की हैं यूपी में 26 साल से बंग पड़े कारखाने की भी शुरुआत की गई है ऐसे में भाषपा के लिए क्या संभाव ना है जैसे प्रयोग भी कर रहे हैं जहांपर वो अपनी केंदरी सत्ता को उपियोग करके सरकारें बदलने की कोशिश कर रहे हैं और उसमें वो विफल हुए हैं तो एक तो उससे उनकी शवी खरा हुई दूसरा कुछ जमाओं में उनको जो सफलता मिली है जारकन में माराश्ट में भी तमाम उठा पटक के बाद आखिर देवंद्र फड़नवीस मुक्योंत्री बन गए हरियाना में उनको सफलता मिली तो ये कुछ राज्यों की जो सफलता थी लोगसवा चनाओं के बाद वाली उससे वो थोड़े उटसाइद थे लेकिन दिल्ली में आकर जो विज़रत रुका और बिहार में तो जो उनको करारी हार मिली है उससे उनको ये सौंज में आ गया है कि ये इतना आसान नहीं है केवल अमिच्छा का जो टीम मेनेजमेंट है, अमिच्छा की जो गुरण नीती है अमिच्छा की जमीन पर भिड़े रहने की जो शैली है, केवल उस वज़े से सफलता नहीं मिलेगी राज्यों में जाकर समीकरन बदल जाते हैं, खास तोर पर उत्तर प्रदेश की जो जनता है बिहार की जो जनता है, वो चुलाओं के दोरान में बहुत घुमा हूँ वहाँ पर तो उनका जो सोच है वो बहुत साफ है, अगर उनको किसी को केंदर के लिए वोट देना है तो केंदर के लिए वोट देंगे, जब बात नगर निकायों की आएगी या विधान सभा की या विधान परिशच की आएगी, तो उनका सोच बिलकुल अलग होता है तो उत्तर प्रदेश में भारत्य जनता पार्टी की रहा आसान नहीं होगी बिल्ली और बिहार के सबक को वो किस तरीके से अमली जामा पहनाते हैं, यह देखना होगा एक बड़ी बात जरूर यह हो गई है कि बिहार में जिस तरीके से आरक्षन को लेकर मुहन भागवत जी का जो बयान था वो उनको लगातार परिशान करता रहा और बात के सरेक्षनों में भी सामने आए कि उसने कहीं तकलीफ पहुचाई है उसी तरीके से अभी जो दयाशंकर सिंग का कांड हुआ है, उन्होंने संसद में जिस तरह के शब्दों का प्रयोग मायावती के खिलाफ किया है हो सकता है कि यह चुनाव में बड़ी भूमी का निभाए क्योंकि उत्रप्रदेश, बिहार और वहां का पूरा बेल्ट है, वहां की जो जनता है वो इस तरह के मुद्दों को लेकर बहुत सम्वेदन चील है जैसे डियेने वाला जो मुद्दा था उसने भी बिहार में एक बड़ी भूमी का निभाई थी धन्यवाद जैरीब जी, हम चर्चा कर रहे थे उत्रप्रदेश चुनाव की अगली बार फिर किसी नए विशेपर चर्चा करेंगे, नमस्कार